आसान और नए नए तोर तरीकों को बढ़ाना होगा हमारी ये प्रयोक न्यू एज लर्निंग का मुल मंत्र होना चाहिए एग एगेज एकस्प्लोर एकस्प्रियंस एकस्प्रेस और एक्सेल यानि की स्टूड़न्स अपने रूचि के हिसाब में गतिविद्यों में गट्नाओं में प्रोजेक्स में एंगेज हो को कि इसे अपने हिसाब से एक्ष्प्रोर करें कि इन गतिविद्यों घतनाओं प्रोजेक्ट्सð को विविन दृष्टिकों अपने experience से से सिखें ये उनका personal experience हो सकता है या collaborative experience हो सकता है फिर बच्चे रचनात्मत तरीके से एक्सप्रेस करना सिखे इन सब को मिला कर ही फिर एक्सेल करने का रास्ता बनता है अब जैसे कि हम बच्चों को पहड़ों पर एक्तियासिक जगों पर खेतों में सुरक्षित मैनुफेक्टरिंग युनिट में लेकर जा सकते हैं अब देखिए आप ट्लास्रूम में उनको रेलिवे का इंजीन पढ़ाएं कास्रूम में आप उनको बस पढ़ाएं लेकिन कभी ताय करें कि अगर गाओं के नदी में रिल्वे स्टेशन है तो चलो जाएंगे बच्चों क पर ट्रेंग आती है तो एंजीन कैसा होता है दिखाएंगे फिर अब बस स्टेशन पर ले जाएंगे बस कैसा होता है दिखाएंगे वो देख करके सिखना शुरू कर लेता है मैं जानता हूं कई प्रिंसिपार्स और सिख्षक है जुरूर यह सोच रहे होंगी कि वो तो लेकिन यह सब जगे नहीं होता है और हमने इन सारी अच्छी चीजों को जितना ज्यादा फैलाएंगे हमारे साथी सिख्षकों भी सिखने का मोका मिलेगा और इस वज़र से बहुत से छात्र प्रैक्टिकल नौलेज से दूर रह जाते हैं टीचरों का एक्सपरियंच जितना ज्यादा शेयर होगा वो बच्चों के लाब में जाएगा है